हेलो दोस्तों, अगर आप लोग अभी yt studio application को ओपन करेंगे तो यहाँ पे आप लोग को एक नया फीचर देखने के लिए मिल रहा है, नया अपडेट देखने के लिए मिल रहा है और इसके अंदर लिखा हुआ है top tips for thumbnail. तो ये अपडेट क्या है, इसका मतलब क्या है और न्यू यूट्यूबर के लिए ये कैसे फायदेमंद होने वाला है, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं। अगर आप एक न्यू यूट्यूबर या फिर इस फीचर के बारे में जानना चाहते हैं पूरा डिटेल में, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक देखते रहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि ये अपडेट आपको कहां पे देखने के लिए मिलता है। तो जैसे आप yt studio application को ओपन करते हैं और एनालिटिक्स के ऑप्शन पे जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो सबसे ऊपर में ही आपको ये जो ऑप्शन है यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। अगर आप लोग को अभी तक ये अपडेट नहीं मिला है तो आपको क्या करना, प्ले स्टोर में जाकर के yt studio application को अपडेट कर लेना है, या फिर अगर आप लोगों ने अपडेट कर लिया फिर भी नहीं मिला है तो आपको थोड़ा सा वेट करना, आपको एक से दो दिन के अंदर ये फीचर आपको भी मिल जाएगा। अब चलिए इसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले क्या करना, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कुछ लिखा हुआ है thumbnail help for viewer choose you, यानी यहाँ पे आपकी जो व्यूअर हैं वो किस तरीके का थंबनेल यहाँ पे देखना पसंद कर रहे हैं वो यहाँ पे दिखाएगा। और आपकी जो मोस्ट पॉपुलर वीडियो है आपके चैनल के, उसका जो अभी आपने थंबनेल लगाया था वो यहाँ पे आप लोग को देखने के लिए मिलता है। उसके बाद यहाँ पे जैसे आप स्लाइड करते हैं तो यहाँ पे आपको और कुछ यहाँ पे थंबनेल देखने के लिए मिलता है। और इसमें भी आप देख सकते हैं यहाँ पे भी वही बता रहा है कि टॉप जो थंबनेल था जिसमें जो था, वीडियो था अच्छे से चला, उसमें आपने कौन सा थंबनेल लगाया वो था वो यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। उसके बाद इधर अगर आप आगे देखेंगे तो यहाँ पे आप लोग को बताएगा कि आपको आगे अगर आप इसी तरीके से ज्यादा व्यूज अगर बढ़ाना चाहते हैं अपने वीडियोज में, अपने चैनल को ग्रो करना चाहते हैं, तो आपको किस तरीके का थंबनेल आपको अपने वीडियोज के लिए बनाना चाहिए वो भी यहाँ पे आप लोग को सजेशन देता है। तो वो कैसे, तो जैसे आप यहाँ पे थोड़ा सा आगे स्लाइड करेंगे तो आपका जो अभी रिसेंट का जो थंबनेल है वो यहाँ पे सारा शो करेगा। लगभग नौ थंबनेल आपको देखने के लिए मिलता है। तो इसके अंदर आपको दिखाएगा कि आप जो अभी रिसेंट में जो भी थंबनेल आप यहाँ पे बना रहे हैं वो इस तरीके का है। तो यहाँ पे आप चेक कीजिए कि पहले आपका थंबनेल किस तरीके से था और अभी आप थंबनेल किस तरीके से बना रहे हैं, वो यहाँ पे देखने के लिए बता देखने के लिए बोल रहा है। उसके बाद जैसा आप इसको आगे थोड़ा सा इस तरीके से स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे आपको नौ थंबनेल यहाँ पे आप लोग को देखने के लिए मिलता है। अब यहाँ पे आपको चूज करना है कि आपके जो व्यूअर हैं वो किस तरीके का थंबनेल यहाँ पे ज्यादा क्लिक कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारा आपको थंबनेल देखने के लिए मिलता है। तो आपको सेम जो आप ये जो आपको यहाँ पे नौ थंबनेल देखने के लिए मिल रहा है, इसी तरीके का थंबनेल आपको आगे भी अपने वीडियोस के लिए बनाना है। और ये यूट्यूब बता रहा है कि इस तरीके का थंबनेल जब आप अपने वीडियो में लगाते हैं तो आपका जो वीडियो अच्छा परफॉर्म करता है, लोग ज्यादा क्लिक करते हैं। तो ये यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। उसके बाद जैसे इस तरीके का यहाँ पे ऑप्शन मिलता है तो यहाँ पे आपको फाइंड करना है कि आपका स्टाइल क्या है। आप जब भी थंबनेल बनाते होंगे तो उसके अंदर कुछ आपका ऐसा होता होगा जो हर एक थंबनेल में होता है, तो वो आपको बरकरार रखना है। यानी हर एक वीडियो में उसी तरीके का रेगुलर अगर आप एक जैसा थंबनेल बनाएंगे तो आपकी जो व्यूअर आपके थंबनेल को देखकर ही के ही पहचान जाएंगे कि ये जो थंबनेल है इस यूट्यूबर के वीडियो का है, तो वो आसानी से पहचान जाएंगे। उसके बाद आपको सिंपल सा थंबनेल बनाना, मतलब बहुत ज्यादा एकदम थंबनेल के अंदर ही पूरा कहानी मत लिख देना है, एकदम सिंपल कुछ टेक्स्ट लिख करके आप बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हैं कि आपने अपने वीडियो के अंदर क्या बताया हुआ है। उसके बाद जैसे आप इधर क्लिक करेंगे तो ये खत्म हो जाता है। तो यहाँ पे आप लोग को समझ में आ गया होगा कि ये जो फीचर है ये क्या है। ये एक बार मैं आप लोग को तुरंत से थोड़ा सा बता देता हूँ। तो यहाँ पे यूट्यूब बता रहा है कि अगर आप आगे भी अपने वीडियोज पे ज्यादा व्यूज लाना चाहते हैं तो आप लोग को कुछ थंबनेल आपको देखने के लिए मिलता है। यूट्यूब सजेस्ट करता है कि आपका कुछ जो सबसे ज्यादा अच्छे से आपका जो वीडियो चला है उस वीडियो का थंबनेल ये था और अभी जो आप वीडियो बना रहे हैं उसका थंबनेल इस तरीके से है। तो आप दोनों में कंपेरिजन कीजिए कि आप पहले क्या करते थे, किस तरीके का थंबनेल बनाते थे और अभी जो आप थंबनेल बना रहे हो वो किस तरीके से, दोनों में आप देखिए कि कौन ज्यादा अच्छा लग रहा है और क्यों आपके पुराने जो वीडियोज था उसमें व्यूज क्यों ज्यादा आ रहा है। तो वही यहाँ पे यूट्यूब बता रहा है। तो आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा इस फीचर के बारे में और इससे बहुत ज्यादा फायदा होने वाला है। इससे आप ये समझ सकते हैं कि आपको आगे किस तरीके का थंबनेल बनाना चाहिए। लेकिन दोस्तों अगर आप लोग को अच्छे से Professional Thumbnail बनाना नहीं आता है तो इस पे मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है कि आप मोबाइल फोन से एक प्रोफेशनल अच्छा तरीके का थंबनेल कैसे बना सकते हैं। अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो मैं ऊपर आई बटन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह लिंक डाल दूंगा, आप जाकर के उस वीडियो को देख सकते हैं और उस वीडियो को देखने के बाद आप सीख जाएंगे कि आप मोबाइल से अपना Professional Thumbnail किस तरीके से बना सकते हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही था। अगर इस अपडेट से रिलेटेड, इस फीचर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं।